Hello everyone, welcome to our YouTube channel keep it simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे January से बढ़ने वाले गाड़ियों के प्राइसेस के बारे में। Maruti, Mercedes और Audi ने Already अनाउंस किया है कि अपनी गाड़ियों के प्राइसेस January से बढ़ाएंगे और अब लगता है कि Tata Motors, Honda और Renault भी इनको ज्वाइन करने वाले हैं और वो भी अपने प्राइसेस January से बढ़ाएंगे। तो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि ये सभी कंपनीज अपने प्राइसेस क्यों बढ़ा रही हैं और क्या हमें करंट प्राइस पे Tata Motors का शेयर लेना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो जैसा कि आप जानते हैं गाड़ियों में जो रॉ मटेरियल यूज होता है जैसे कि essential commodity, steel, aluminium, copper, plastic और दूसरे प्रेशियस मेटल, इनके प्राइसेस पिछले एक साल में बहुत ज्यादा बढ़े हैं। तो इसके चलते ऐसा लगता है कि Tata Motors, Honda और Renault भी अपने जो व्हीकल प्राइसेस हैं वो January से बढ़ाने वाले हैं ताकि जो भी इनपुट कॉस्ट बढ़ी है उसका जो इम्पैक्ट है उसको ऑफसेट कर पाएं। इससे पहले Maruti और luxury automaker automakers Audi और Mercedes-Benz Already अनाउंस कर चुके हैं कि January से अपने व्हीकल के प्राइसेस बढ़ाएंगे। Maruti की बात की जाए तो इन्होंने बोला है कि जो ये प्राइसेस बढ़ाएंगे वो मॉडल के अकॉर्डिंगली वेरी करेंगे, यानी कि डिफरेंट मॉडल पे डिफरेंट प्राइसेस बढ़ाए जाएंगे। वहीं Mercedes-Benz ने बोला है कि ये कुछ सेलेक्टेड मॉडल्स पे प्राइस बढ़ाएंगे और जो प्राइस बढ़ाए जाएंगे वो अप टू टू परसेंट होंगे। और जो प्राइस बढ़ाने के पीछे का कारण है वो एक तो राइजिंग इनपुट कॉस्ट है ही, इसके अलावा इन्होंने कुछ फीचर्स को भी अनाउंस किया है। और अगर बात की जाए Audi की, तो उन्होंने भी बोला है कि फर्स्ट January से वो अपने प्राइसेस बढ़ाएंगे और वो एंटायर मॉडल रेंज पे बढ़ाएंगे, यानी कि जितने भी उनके मॉडल्स आते हैं उन पे अप टू थ्री परसेंट तक प्राइसेस बढ़ाए जाएंगे। और ऐसा अगेन राइजिंग इनपुट कॉस्ट और ऑपरेशनल कॉस्ट की वजह से किया जा रहा है। और अब अगर बात की जाए Tata Motors की, तो इनके जो प्रेसिडेंट पैसेंजर व्हीकल हैं शैलेश चंद्रा जी, इन्होंने बोला है कि जो कमोडिटी, रॉ मटेरियल और इनपुट कॉस्ट के प्राइसेस लगातार बढ़ रहे हैं, तो इनको पार्शियली ऑफसेट करने के लिए कुछ ना कुछ तो प्राइस बढ़ाना पड़ेगा शॉर्ट टर्म के अंदर, ये इन ए वे इनएविटेबल है। इसके अलावा Honda कार्स की बात की जाए तो वो भी उन्होंने बोला है कि वो कंसीडर कर रहे हैं price increase in near future. अभी उन्होंने पीछे अगस्त में भी अपने प्राइसेस को बढ़ाया था। और अगर Renault की बात की जाए तो उन्होंने तो ये बोला है कि वो जो अपने प्राइसेस हैं वो सब्सटेंशियली यानी कि अच्छे खासे बढ़ाने वाले हैं डिफरेंट व्हीकल रेंज में, और ये भी January से प्लान कर रहे हैं अपने प्राइस हाइक का। और जैसा कि बोला कि ये सभी किया जा रहा है मेनली क्योंकि इनपुट कॉस्ट लगातार बढ़ रही है। इसके अलावा जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, क्योंकि जो ये रॉ मटेरियल खरीदते हैं ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर से, उसकी जो अब डिलीवरी या लॉजिस्टिक्स कॉस्ट है वो पेट्रोल के प्राइसेस बढ़ने से ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी बढ़ी है। तो इन सबको ऑफसेट करने के लिए इन कंपनीज को अपने प्राइस बढ़ाने ही पड़ेंगे।
और अब अगर बात की जाए कि भाई एज एन इन्वेस्टर क्या ये प्राइस राइज हमें कोई अपॉर्चुनिटी देता है किसी कंपनी के शेयर खरीदने में, तो अगर इन सभी कंपनीज की बात की जाए तो इनमें से सिर्फ दो ही कंपनीज हैं जो भारतीय स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है, एक है Maruti और एक है Tata Motors. Maruti ने Already प्राइस हाइक पिछले वीक अनाउंस कर दिया था, तो यानी कि जो भी इंपैक्ट होना था उनके शेयर प्राइस में Already बेक्ड इन है। लेकिन Tata Motors को हो सकता है कि ये न्यूज शॉर्ट टर्म में पॉजिटिवली इंपैक्ट करे। तो अगर अब बात की जाए कि क्या Tata Motors का शेयर हमें करंट प्राइस पे लेना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो एक साल में उन्होंने 160% की रिटर्न दी है और उसमें से एक बड़ी रिटर्न पिछले तीन महीने में आई है 62% की, जब से अक्टूबर में स्पेसिफिकली TPG Rise ने बोला था कि ये एक बिलियन तक इनके Electric Vehicle सेगमेंट में इन्वेस्ट करेंगे, तो उसके बाद इनका शेयर री रेट हो चुका है और बहुत तेजी से भागा है। और पिछले वीक भी जब इनके नवंबर के सेल्स के नंबर आए हैं तो इनके शेयर ने पॉजिटिवली रिएक्ट किया है, लगभग चार परसेंट के आसपास बढ़ा है। और अगर हम ब्रोकरेज हाउस रिपोर्ट्स की बात करें तो नवंबर अर्ली में जो रिपोर्ट आई थी वो उन्होंने पाँच सौ पैंसठ और छह सौ के टारगेट दिए थे, तो अगर हम ऑन एन एवरेज भी लें तो पाँच सौ अस्सी से पाँच सौ पचासी के आसपास का इनका टारगेट आता है। और अगर हम टिकर टेप के प्रेडिक्टिव एनालिसिस को देखें तो वो एवरेज प्राइस 534 बताते हैं, हायर साइड पे 641 और लोअर साइड पे 305। जो फ्राइडे की क्लोजिंग थी वो 480 के आसपास थी, तो हम बोल सकते हैं कि अभी अपने एवरेज प्राइस से नीचे पे अवेलेबल है Tata Motors का शेयर। और अगर हम इनके फंडामेंटल्स और पीयर्स एनालिसिस को देखें तो एक लार्ज कैप कंपनी है, एक लाख साठ हजार करोड़ के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन है। हालांकि इनका वैल्यूएशन अभी सेंस नहीं बनाता क्योंकि ये लॉस मेकिंग कंपनी है। इनके लिए जो सबसे बड़ा ट्रिगर है इनके शेयर को बाय करने का वो है Electric Vehicle. अगर आपको लगता है कि आने वाले टाइम में इलेक्ट्रिकल Electric Vehicle की ग्रोथ उतनी ही होगी जितना एक्सपर्ट मान रहे हैं, तो सबसे ज्यादा फायदा उसका होगा Tata Motors को, क्योंकि Already बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। और अगर जो इंडियन जो कस्टमर्स हैं वो अगर Electric Vehicle की तरफ मूव होते हैं तो इस कंपनी को बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। तो इसलिए अभी करंट वैल्यूएशन इसका सेंस नहीं बनाता, इसका सभी उसी पे ऊपर है कि आगे Electric Vehicle को कितना अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। और अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन पूछी जाए तो मुझे लगता है कि Tata Motors का शेयर अभी अट्रैक्टिव प्राइस पे अवेलेबल है और हम इसको करंट प्राइस पे भी ले सकते हैं और कोई भी करेक्शन आए तो ले सकते हैं। ये यहाँ से लगभग 10 से 30% की रिटर्न आने वाले एक से डेढ़ साल में आपको दे सकता है। हालांकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि अगर आप किसी भी कंपनी का शेयर लेना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात कीजिए, अपनी फर्दर रिसर्च कीजिए, उसके बाद अगर आप कंफर्टेबल होते हैं तभी आप उसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन लीजिए। And thanks so much for watching the video and God bless you all.